क्या आप भी सरकारी नौकरी की तलाश में हैं? तो ये खबर आप ही के लिए है। UPSC ने सहायक निर्देशक, उप केंद्रीय खुफिया अधिकारी और सहायक हाइड्रोजियोलॉजिस्ट पद पर भर्तियां शुरू कर दी हैं। क्या है पूरी खबर और इन नौकरियों में क्या होता है, आइए जानते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका prabhat exam के यूट्यूब चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। UPSC के इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। एप्लीकेशन प्रोसेस आधिकारिक वेबसाइट पर चल रहा है। इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट upsc.gov.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कब है आखिरी तारीख? नोटिफिकेशन में दिए गए विवरण के मुताबिक इस भर्ती के लिए उम्मीदवार 30 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं, जबकि आवेदन पत्र प्रिंट करने की अंतिम तिथि 1 दिसंबर है। आपको फिर से एक बार दोहरा देते हैं कि ये भर्ती अभियान 3 रिक्तियों के लिए चलाया जा रहा है, जिनमें सहायक निर्देशक, उप केंद्रीय खुफिया अधिकारी और सहायक हाइड्रोजियोलॉजिस्ट पद के लिए एक एक रिक्ति है। UPSC रिक्रूटमेंट 2023 आवेदन शुल्क उम्मीदवार। UPSC के इन पदों के लिए आवेदन शुल्क कितना होगा? आपको बता दें, महिला उम्मीदवार, SC ST और बेंचमार्क विकलांगता वाले उम्मीदवारों को 25 रुपए का शुल्क देना होगा। ये शुल्क आप SBI bank की किसी भी शाखा में नकद द्वारा या किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग सुविधा का उपयोग करके या Visa, Master, RuPay, credit, debit card, UPI भुगतान का उपयोग करके दे सकते हैं। चलिए अब इन पदों को डिटेल में जान लेते हैं। सहायक निर्देशक। एक सहायक निर्देशक विभागीय योजनाओं और लक्ष्यों को विकसित करने और कार्यान्वित करने में सहायता करता है, दैनिक कार्यों की देखरेख करता है और नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करता है। वह स्टाफिंग जिम्मेदारियां निभाता है, बजट बनाने और व्यवसाय की निगरानी में सहायता करता है और इवेंट शेड्यूलिंग बनाए रखता है। उप केंद्रीय खुफिया अधिकारी। एक खुफिया अधिकारी वह व्यक्ति होता है जिसे किसी संगठन द्वारा जानकारी को इकट्ठा करने और संकलित करने या विश्लेषण करने के लिए नियुक्त किया जाता है, जो उस संगठन के लिए उपयोगी होता है। सहायक हाइड्रोजियोलॉजिस्ट। हाइड्रोजियोलॉजिस्ट आज की दुनिया के सामने मौजूद कुछ बड़े सवालों को हल करने के प्रयास में लगे रहते हैं, जिनमें टिकाऊ जल आपूर्ति, भोजन और ऊर्जा उत्पादन शामिल है, पर्यावरण संरक्षण और जलवायु पर्यावरण से निपटना। वे व्यक्तिगत किसानों और कुएं के मालिकों से लेकर व्यापक श्रेणी के लोगों के साथ मिलकर काम करते हैं। तो इन्हीं पदों पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए आधिकारिक वेबसाइट upsconline.nic.in पर जाएं। होम पेज पर विभिन्न भर्ती पदों के लिए ऑनलाइन भर्ती आवेदन ORA पर क्लिक करें। स्क्रीन पर एक नया पेज प्रदर्शित होगा। आवेदन पत्र भरें, आवेदन शुल्क का भुगतान करें और भविष्य के संदर्भ के लिए इसकी हार्ड कॉपी अपने पास रख लें। तो ये थी हमारी आज की खबर। इसी तरह की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ prabhat exam पर।